संतों के दर्शन तो दुनिया करती है कहा ना संत दरस जिमी पातक टरही संत मिले तो मैं मिल जाओं संत ना मोते न्यारे लेकिन इतनी आस्था इतना विश्वास इतना भाव कहां से लाएं सूखा आटा खाओ ना तो कोई उसमें स्वाद नहीं होता लेकिन इसी आटे को जरा गाय भैंस के आगी रख के देखना लप्र लप्र खा जाएगी उसको लगया का पत्ने क्या रबडी गुलाब जामन मिले हैं हमारी जीव सूखे आटे का रसनी ले पाती वो तत्तों तो जीव में गाय भैंस के हैं जो आटे में भी स्वाद आ जाए आप भूसा खाके देख एक तिनका नहीं खा पाओगे भोजने में एक तिनका आजए तो चबा नहीं पाओगी और गाय भैंस कैसे लप्र लप्र खा जाती हैं तो उनके पास समर्थ है जो सुके घास का भी आनंद ले लेती हैं उससे भी दूद पैदा कर लेती हैं खा करके तो इसी प्रकार जो के दर्शन क्या है संतों का संभाशन क्या है